कैसे आप सभी, मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप एंड स्वागत करता हूं JrTutorials के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस जेआर के प्लेटफॉर्म पे seventh, eight, nine, ten, eleven, twelfth हर क्लास के सभी वीडियो लेक्चर्स कंटिन्यू आ रहे हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों को शेयर करें एंड एक प्यारा सा कमेंट करें, प्यारा सा जो भी आपको, क्योंकि आपको पता है ये कमेंट ही हमारे लिए एनर्जी ड्रिंक होता है। और गाइस एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, इंपॉर्टेंट बात ये है कि जैसे आप सभी को पता है कि 11th के अगर आप प्लेलिस्ट चेक करोगे तो उसके अंदर ऑलरेडी बायो के बहुत सारे, बहुत सारे चैप्टर बनाए हुए हैं। Physics का कंटिन्यू चल रहा है, Physics के ऑलरेडी राहुल ने बहुत सारे लेसन्स बनाए हुए हैं, राहुल सर ने बहुत सारे लेसन्स बनाए हुए हैं। प्लस मैथ का स्टार्ट है, केमिस्ट्री का भी स्टार्ट है, तो ऑलरेडी सब कुछ मतलब 11th के सभी कुछ ऑलरेडी जो मटेरियल है, स्टडी मटेरियल है, सब कुछ ऑलरेडी बनाया हुआ है और सभी फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्ज नहीं है, सभी फ्री ऑफ कॉस्ट है गाइस। ओके, तो मौके का फायदा उठाया जाए फटाफट फटाफट और अच्छे अच्छे मार्क्स स्कोर किए जाए। सो गाइस एक और इंपॉर्टेंट बात, इंपॉर्टेंट बात ये है कि जैसे आपको पता है कि ये वीडियो अपलोड होते होते मुझे ऐसा लग रहा है कि कितने का गैप हो जाएगा, I think चार से पांच, चार से पांच का गैप रहेगा। तो उस गैप को फुलफिल आप ही कर सकते हो। फटाफट फटाफट कम करो, फटाफट फटाफट शेयर करो, क्योंकि आपको पता है बेसब्री बहुत ज्यादा है, आपको भी है, क्योंकि आपका ही जेआर इतना आगे बढ़ रहा है और हमें भी है, तो आग दोनों साइड लगी है, बुझा बस आप ही सकते हो। जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा शेयर करो। चलो तो चलो गाइस स्टार्ट करते हैं Physics का लेसन नंबर थर्ड। तो दो लेसन अपने कंप्लीट हो चुके हैं, lesson number one and lesson number two दोनों कंप्लीट हो चुका है। प्लीज जाके, मुझे जहां तक लगता है ज्यादातर स्कूलों में फर्स्ट और सेकंड लेसन आने वाला है, ये थर्ड लेसन आगे के लिए आपका हो जाएगा। तो motion in a Plane, सबसे पहले हम देखेंगे मोशन मतलब क्या है, मोशन मतलब क्या होता है, motion in a Plane. सबसे पहले मोशन तो पता चल जाए। When any object displace from one place to another place, जब कोई ऑब्जेक्ट डिस्प्लेस होता है एक जगह से दूसरे जगह तो उसी को तो मोशन बोलते हैं। देखो देखो मैं ऐसे डिस्प्लेस हो गया और मैं डिस्प्लेस हो गया तो मैं क्या, मैंने क्या किया, मोशन किया, एक तरह का क्या किया, मोशन किया, तो इसी को तो मोशन बोलते हैं, बस सिंपल सा टर्म। अब गाइस पहला हमने कंप्लीट कर दिया what is motion. ये आपको स्टार्टिंग में कुछ क्वेश्चन दिए थे उसी का मैं आंसर दे रहा हूं। What is circular motion, what is circular motion? Any object, कोई भी ऑब्जेक्ट मान लो, revolved around circumference of the circle. कोई ऑब्जेक्ट अगर कहां रिवॉल्व हो रहा है, सर्कल के सरकमफरेंस पे, तो उस मोशन को क्या बोलेंगे, circular motion. When any particles revolved around the circumference of the circle, मतलब मान लो ये हमारा, ये हमारा सर्कल है और इसके सरकमफरेंस पे अगर कोई रिवॉल्व हो रहा है, घूम रहा है, गोल गोल चक्कर काटिंग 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 गोल गोल घूम रहा है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, circular motion. When any, when any object या any body revolved around the circumference of a circle is called circular motion. अब गाइस थर्ड क्वेश्चन, ये ऑलरेडी बेसिक चीज है, वो आपको पता होगा। Difference between displacement and distance.
एक ही चीज में सब खत्म कर दूंगा मैं। मान लो ये, मान लो हमारा जे आर का ऑफिस है, ओके, ये जे आर का ऑफिस है और ये मेरा घर है, ये जब मैं रहा रहता हूँ तो ये मेरा होम है, स्वीट होम है। आ, हो सकता है फ्यूचर में जे आर का बहुत बड़ा ऑफिस हो, ऊपर वाले अगर, अगर आप, आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ जे आर का ऑफिस के बारे में कमेंट लिख दो कि आप कैसा चाहते हो कि कैसा होना चाहिए। तो मान लो ये जे आर का ऑफिस है, ड्रीम वाला ऑफिस है, और ये हमारा स्वीट होम है। तो हमारे पास मान लो एक रास्ता ऐसे जाने का है और एक रास्ता ऐसे जाने का है, ऐसे समझ में आया कि नहीं? हमारे पास दो रास्ता है, एक रास्ता ऐसा है, एक रास्ता ऐसा घूम फिर के जाने का है। तो हमारे ऊपर है कि हम कौन सा रास्ता चूज करते हैं, हमें कौन से रास्ते में ज्यादा मजा आएगा। मुझे लगता है कि अगर मैं अपने घर से, क्योंकि मैं अपने ऑफिस पे आने के लिए ज्यादा एक्साइटेड रहता हूं, तो मैं यही रास्ता चूज करूंगा। तो गाइस जो मिनिमम डिस्टेंस होता है, जो शॉर्टकट रास्ता होता है, जो मिनिमम डिस्टेंस होता है, उसको हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट। ओके, दोनों तरह का लेंथ ही होता है, बट जो मिनिमम होता है वो हमारे लिए होता है डिस्प्लेसमेंट, और जो दूसरा लॉन्ग कट होता है, दूरियां ज्यादा होती है, जहां दूरियां ज्यादा होती है वो भी लेंथ ही होता है, बट इसको कहते हैं डिस्टेंस। क्या कहते हैं? डिस्टेंस। तो आपको भी कॉमर्स के स्टूडेंट को भी समझ में आ गया होगा कि जो दूरियां जिसमें कम होती है, जो लॉन्ग कट हो, सॉरी जो शॉर्टकट होता है, जो क्या होता है शॉर्टकट होता है, वो मेरे लिए डिस्प्लेसमेंट होता है। क्या होता है? डिस्प्लेसमेंट होता है। और जिसमें दूरियां ज्यादा होती है वो मेरे लिए क्या होता है? डिस्टेंस होता है। क्या होता है? डिस्टेंस। तो क्लियरली समझ में आ गया, ये सब बेसिक चीजें मुझे पता है, आप बहुत टैलेंटेड हो और आप सभी को ये सब चीजें आती होगी, बट क्या करे, बुक में दिया था इसलिए हमने बता दिया। अब गाइस मोशन के बारे में ऑलरेडी मैंने बता दिया, तो आपको आपके बुक में मोशन को थ्री पार्ट में डिवाइड किया गया। First is rectilinear motion. अब रेक्टिलिनियर मोशन क्या होता है? रेक्टिलिनियर मोशन क्या होता है? मान लो, नहीं नहीं इधर ये से बनाता हूं, मान लो ये कोई बॉक्स है, इस बॉक्स को मैंने धक्का दिया और बॉक्स स्ट्रेट लाइन में आगे आगे बढ़ता चला गया। जब स्ट्रेट लाइन में आगे आगे बढ़ता चला गया तो ये जो मेरे लिए मोशन होगा वो क्या होगा? रेक्टिलिनियर मोशन। कौन सा मोशन होगा? रेक्टिलिनियर मोशन। मतलब कहने का मतलब रेक्टिलिनियर मोशन मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट जब स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है, फोर्स लगाने के बाद कोई भी ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है, तो मेरे लिए क्या कौन सा मोशन होता है? रेक्टिलिनियर मोशन। ओके, तो ऑलरेडी मैंने बता दिया। और दूसरा हमारा motion in two dimension, motion in a plane, मतलब मान लो एक्स एक्सिस ले लो, वाई एक्सिस ले लो, और अगर कोई ऑब्जेक्ट ऐसे ट्रैवल कर रहा है, मतलब एक्स और वाई एक्सिस दोनों, मतलब मतलब प्लेन में ट्रैवल कर रहा है, प्लेन मतलब एक्स और एक्सिस और ऐसे ट्रैवल कर रहा है, एक्स और वाई दोनों डायरेक्शन में आगे बढ़ता जा रहा है, तो वो हमारा इस सब के बारे में है सब कुछ चीजें। बस अभी आपको कैटेगरी दिया हुआ है कितने कैटेगरी में मोशन को डिवाइड किया गया है। तो दूसरा हमारा motion in a plane, third है हमारा motion in space. Motion in space means three D. आप जो गेम खेल रहे हो पबजी मुझे तो आता नहीं, मैंने बहुत ट्राई किया पर हुआ ही नहीं, कभी हुआ ही नहीं, हमसे होता ही नहीं। ओके, तो, तो ये हमसे नहीं हुआ। तो वो जो गेम होता है वो थ्री डी होता है, वो थ्री डी होता है। तो तीन तरह के हमने मोशन देख लिए। पहला हमने देख लिया रेक्टेंगुलर मोशन जो स्ट्रेट मोशन होता है, दूसरा हमने, हमने देख लिया मतलब टू डी देख लिया, टू डायमेंशनल मोशन देख लिया, और ती-, तीसरा हमने देख लिया थ्री डायमेंशनल मोशन, मतलब motion in a space. So clear cut समझ में आ गया। अब चलते हैं गाइस सर्कुलर मोशन। मैंने फिर से वही चीज है, the motion of object along the circumference of the circle with centripetal force acting on object. मतलब कहने का मतलब वही है कि कोई ऑब्जेक्ट अगर सर्कमफरेंस पे, सर्कल के सर्कमफरेंस पे रोटेट हो रहा है और ये, ये इसका फोर्स कहाँ एक्ट हो रहा है, toward the centre, toward the centre. Centripetal force सुना होगा आपने, टुवर्ड द सेंटर। बट हमें समझना इतना ही है, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर सर्कल के सर्कमफरेंस पे, कोई भी पार्टिकल, कोई भी ऑब्जेक्ट सर्कल के सर्कमफरेंस पे अगर गोल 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 चक्कर काटिंग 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 गोल गोल घूम रहा है तो मेरे लिए वो क्या होता है, सर्कुलर मोशन। अब गाइस डिस्प्लेसमेंट, फिर से वही आपके देखो बुक में लाइन वाइज दिया हुआ, इसलिए मैं सब चीजें बता रहा हूँ। डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि ये सब चीजें आप अभी कर लोगे तो आगे वाले जो टॉपिक है वो आपको समझ में आ जाएगा। डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट वही होता है जो मिनिमम डिस्टेंस ट्रैवल किया जाता है किसके बीच में, इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट। जैसा मैंने बताया, ये देखो जे आर का ऑफिस है, ये जे आर का ऑफिस है, ये हमारा स्वीट होम है, ये एक रास्ता ये है और एक रास्ता ये है। तो मिनिमम डिस्टेंस हमें ट्रैवल किया है कहाँ से, इनिशियल टू फाइनल पॉइंट तक के लिए, और इसी को हम क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट। क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट। ओके, तो अब दोनों के बीच का एक को मैंने x ले लिया है, एक को मैंने x2 ले लिया है, तो अब दोनों के बीच के, दोनों के डिफरेंस को माइनस करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, तो मुझे क्या मिलेगा, displacement, x2 minus x one. एक को मैंने x1 ले लिया, एक को मैंने क्या ले लिया, x2 ले लिया। तो x2 में से जब मैं x1 को माइनस करूँ, ये हमारा x1 है, ये हमारा x2 है, तो x2 में से x1 जब माइनस करूंगा तो मुझे मिलेगा डिस्प्लेसमेंट। क्या मिलेगा, displacement, delta x। So guys अब चलते हैं हम पाथ लेंथ की तरफ। पाथ लेंथ, पाथ लेंथ मतलब कितना एक्चुअल, अब मान लो ये जो है, अब जे आर के ऑफिस, अब मान लो ये फिर से हम जे आर का ऑफिस ही ले रहे हैं, भगवान करे ऐसा बोलते बोलते दो चार दिन में ही हमारा ऑफिस बन के तैयार हो जाए। ये हमारा जे आर का ऑफिस है और हमारा स्वीट होम है। अब मैं, अब एक, एक तरीका यहाँ आने, ये डायरेक्ट आने का, और एक एक्चुअल पाथ ट्रैवल करके कितना उसने डिस्टेंस ट्रैवल किया हुआ है, वही मेरे लिए क्या होता है, पाथ लेंथ। ये देखो ये ट्रैवल करके कितना है, ये मेरे लिए क्या होता है, पाथ लेंथ। तो देखो this is the actual distance, ये कितना एक्चुअल डिस्टेंस, ये शॉर्टकट जो मारा वो मेरे लिए डिस्प्लेसमेंट था, पर एक्चुअल जो पाथ उसने कितना रास्ता ट्रैवल करके आया, एक्चुअल पाथ कितना ट्रैवल करके आया, वो मेरे लिए क्या होता है, path length. This is the actual distance travel by an object during its motion. Motion मतलब, मोशन मतलब वो यार।
मतलब डिस्प्लेस होते समय, डिस्प्लेस होते टाइम उसने कितना एक्चुअल पाथ ट्रैवल किया है, कितना एक्चुअल पाथ ट्रैवल किया है, यही मेरे लिए क्या होता है, क्या होता है पाथ लेंथ, क्या होता है पाथ लेंथ। देखो मैंने एक भूत भी रखा है, वो बोलता रहता है। और ये क्या होता है, जो हमारा जो पाथ लेंथ होता है वो क्या होता है, हमारा स्केलर क्वांटिटी होता है, क्योंकि डायरेक्शन देखो कोई भी डायरेक्शन हो इसमें डायरेक्शन मैटर नहीं करता, मैग्नीट्यूड मैटर करेगा। मैग्नीट्यूड मतलब हम बताएंगे कि कितना किलोमीटर हमने ट्रैवल किया, थ्री किलोमीटर, फोर किलोमीटर, तो ओनली मैग्नीट्यूड मैटर करता है, कहाँ कहाँ घूम फिर के आ रहे वो मैटर नहीं करता। ओके, तो इसीलिए it is a scalar quantity and its dimension are also that of length. जो लेंथ का डायमेंशन है वही इसका डायमेंशन। लेंथ का डायमेंशन क्या होता है, लेंथ का डायमेंशन क्या होता है, L raise to one. Okay, तो गाइस यहाँ हमारा आज का ये टॉपिक खत्म होता है, मतलब जितना मुझे बताना था उतना खत्म होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे एंड आपको हमसे मिलके अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को Like कर सकते हो, चैनल को subscribe कर सकते हो एंड दोस्तों को share कर सकते हो, एंड जिस जहां तक हम पहुंचने वाले वहां तक हमें जल्दी पहुंचा सकते हो। बाय बाय एंड जय हिंद दोस्तों।